हेलो एंड नमस्ते, welcome to etconline। आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Girish Karnad का लिखा हुआ एक बहुत ही फेमस प्ले Tughlaq, जिसे 1964 में कन्नड़ लैंग्वेज में लिखा गया था Girish Karnad के द्वारा। ये जो प्ले है इसमें टोटल 13 सीन है जो कि Mohammad Bin Tughlaq के ऊपर बेस्ड है। Mohammad Bin Tughlaq जो कि एक मुस्लिम रूलर हुआ करता था। पहली बार इसे स्टेज किया गया था 1966 में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में स्टूडेंट प्रोडक्शन के रूप में। इसके बाद इसे 1972 में न्यू दिल्ली के पुराना किला पे भी स्टेज किया गया था। Tughlaq वैसे तो एक स्मार्ट मैन था, लेकिन उसे हिस्ट्री के वर्स्ट फेलियर्स में से एक माना जाता है Girish Karnad के द्वारा। उसे एक निकनेम भी दिया हुआ था, मोहम्मद द मैड, मतलब मोहम्मद पागल, क्योंकि उसने जितने भी प्लान्स एग्जीक्यूट किए थे सारे के सारे टोटल फेलियर थे। मतलब जितने भी प्लान्स वो एग्जीक्यूट किया करता था सारे के सारे एकदम फेल हो जाया करते थे। तो आज हम लोग पढ़ेंगे Girish Karnad का लिखा हुआ वही प्ले, Animated video देखेंगे और स-, सारा का सारा प्ले हम लोग एकदम सीन वाइज पढ़ेंगे। तो चलिए बिना देरी के करते हैं हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट इंट्रो के बाद। तो आगे बढ़ने से पहले हम लोग इस चैप्टर के मेन कैरेक्टर्स को जान लेते हैं। सबसे मेन कैरेक्टर है Mohammad Bin Tughlaq, जो कि एम्परर है, सम्राट है। दूसरा कैरेक्टर उसकी स्टेप मदर यानी सौतेली माँ। तीसरा अजीज, जो कि एक दुष्ट आदमी होता है जो Tughlaq को हर एक मौके पर धोखा देता रहता है, कभी भेष बदल के और कभी वैसे चूना लगाता रहता है। फिर आता है आजम, ये अजीज का एक फ्रेंड होता है और सारे बुरे कामों में इसका पार्टनर भी होता है। फिर नाजिब, नाजिब Tughlaq का सबसे ज्यादा विश्वास पात्र और भरोसेमंद आदमी होता है और हम लोग ये मान सकते हैं कि ये Tughlaq का सबसे करीबी दोस्त होता है। फिर बर्नी आता है। बर्नी एक हिस्टोरियन होता है यानी इतिहासकार, और ये भी Tughlaq का क्लोज एसोसिएट होता है। शेख इमामुद्दीन, जो कि Tughlaq के फुलिश एक्ट का क्रिटिक था, यानी ये हमेशा उसकी आलोचना किया करता था। शिहाबुद्दीन, और शिहाबुद्दीन का भाई था रतन सिंह, अडॉप्टेड ब्रदर था यानी हाफ ब्रदर। शेख शमसुद्दीन, इनुल मुल्क, इनुल मुल्क एक ओल्ड फ्रेंड था Tughlaq का जो कि बाद में उसका दुश्मन बन गया था। और गियासुद्दीन अब्बासिद, गियासुद्दीन अब्बासिद जिसे खलीफ अब्बासिद का एक डिसेंडेंट माना जाता है यानी वंशज माना जाता है, और Tughlaq की तरफ से इसे एक गेस्ट ऑफ ऑनर मिलता है यानी मेहमान नवाजी का एक आमंत्रण मिलता है। तो पहला सीन हमारा स्टार्ट होता है Delhi का जो मेन दरबार है, मतलब इसकी जो सल्तनत थी वो कहाँ पे थी, Delhi में। Delhi इसकी कैपिटल थी Mohammad Bin Tughlaq की। तो इसने दरबार लगा रखा था। अब इस दरबार में बहुत सारे मुस्लिम लोग बैठे हुए थे, बहुत सारे रेजिडेंट्स वहां के बैठे हुए थे और कुछ हिंदू लोग भी बैठे हुए थे। अब पहला जो सीन स्टार्ट होता है उसमें इंटरेक्शन चल रहा है, बातचीत चल रही है। एक ओल्ड मैन है, एक यंग मैन है, एक तीसरा आदमी है और एक हिंदू आदमी है। ये सारे के सारे बातचीत कर रहे हैं।
जो एल्डरली पर्सन होता है यानी जो बुजुर्ग पर्सन होता है वो मोहम्मद पे एक इल्ज़ाम लगाते हुए बोलता है कि मोहम्मद इस्लाम के नाम पे एक कलंक है, उसने पूरे नेशन को डिस्ट्रॉय कर दिया। जबकि जो दूसरा यंग मैन होता है वो मोहम्मद के फेवर में आर्ग्यू करते हुए बोलता है कि नहीं, मोहम्मद तो इस्लाम का डिसाइपल है, यानी इस्लाम को फैलाने वाला है, और उसी का ऑर्डर था कि हर किसी को एक दिन में पाँच बार प्रे करनी चाहिए, यानी पाँच बार नमाज अदा करनी चाहिए। अब जिस समय ये सारे बातें चल रही होती है उसी समय एक अनाउंसमेंट होता है कि एक ब्राह्मण है जिसका नाम विष्णु प्रसाद है। देखिए बड़े ध्यान से सुनिए, इस पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। एक ब्राह्मण है जिसका नाम विष्णु प्रसाद है, उसने Mohammad Bin Tughlaq के अगेंस्ट एक कंप्लेन फाइल की है क्योंकि अथॉरिटीज ने उसकी प्रॉपर्टी ले ली थी इस ब्राह्मण की जिसका नाम विष्णु प्रसाद था। तो ब्राह्मण के जो क्लेम है उसको रिकॉग्नाइज किया जाता है कि मतलब तेरा क्लेम एकदम सही है, और उसको 500 सिल्वर की दिनार दे दी जाती है और सिविल सर्विस में एक पोजीशन दे दी जाती है। और मोहम्मद यहाँ से कोर्ट से चले जाते हैं, दरबार से चले जाते हैं। अब उसके बाद में वो इन्फॉर्म करते हैं कि आज के बाद हमारी जो नई कैपिटल है उसको शिफ्ट किया जाएगा Delhi से दौलताबाद। इस पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, इसको भी बड़े ध्यान से सुनना। क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि Delhi से दौलताबाद को कैपिटल क्यों शिफ्ट किया गया था, तो इसके बहुत सारे रीजंस थे, तीन मेन रीजन थे। देखिए जो Delhi था ये नॉर्थ में था और दौलताबाद साउथ में। तो Mohammad Bin Tughlaq का ये मानना था कि अगर हम अपनी कैपिटल को शिफ्ट करते हैं दौलताबाद में तो हम साउथ में भी अपना शासन बढ़ा सकते हैं, पहला रीज़न। दूसरा रीज़न ये था कि Delhi नॉर्थ में था जो कि India की एकदम पेरीफेरी पे था, यानी बाउंड्री पे था, तो मंगोल्स के अटैक का हमेशा खतरा बना रहता था। इसलिए चाहते थे कि अगर कैपिटल को हम लोग एकदम India के, भारत के बीचों बीच में लेकर आ जाए तो मंगोल के अटैक का खतरा हमारे ऊपर नहीं होगा। और तीसरा और सबसे मेन रीज़न ये था कि जो Tughlaq था ये secular था, मतलब ये जात पात धर्म वगैरह को नहीं मानता, मानता था और ये हिंदूज को भी ज़्यादा प्रेफरेंस दिया करता था। तो जो दौलताबाद थी वहाँ पे हिंदू पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा थी और इसका ये मानना था कि वहाँ पे जाकर हम लोग हिंदू मुस्लिम यूनिटी की एक नई मिसाल पेश कर सकते हैं। बहुत सारे लोग होते हैं जो इस स्ट्रेटेजी को अपोज करते हैं, मतलब इसके खिलाफ जाते हैं। एक तीसरे आदमी का तो ये कहना होता है कि शेख इमामुद्दीन, शेख इमामुद्दीन एक बहुत ही ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, बड़े ध्यान से सुनना। एक तीसरा आदमी बोलता है कि शेख इमामुद्दीन का ये कहना है कि Tughlaq ने ही अपने फादर और अपने ब्रदर का मर्डर किया है। अब दूसरी तरफ वो जो ब्राह्मण है ना जिसका नाम विष्णु प्रसाद था, जिसे 500 सिल्वर की दिनार मिल चुकी थी, तो कोर्ट रूम के बाहर यानी दरबार के बाहर एक पिक पॉकेट था, यानी एक जेब खतरा था जिसका नाम आजम था। वो उस ब्राह्मण का वेट कर रहा था कि जैसे ही बाहर आएगा मैं आके इसको लूट लूंगा। लेकिन होता क्या है, जैसे ये ब्राह्मण बाहर आता है आजम को पता चलता है कि यार ये तो इसका पुराना दोस्त है अजीज। अब कहानी में एक नया ट्विस्ट आता है।
ये जो अजीज था इसने एक्चुअली एक ब्राह्मण का भेष बनाया था। किस लिए? कॉम्पेंसेशन लेने के लिए। एक्चुअली हुआ क्या था कि Mohammad Bin Tughlaq ने पहले एक नया लॉ पास किया था। उस लॉ के अगेंस्ट अगर किसी हिंदू के साथ में ऑफिशियल्स कोई भी गड़बड़ करते हैं तो उसको अपने डैमेज का क्लेम लेने का पूरा पूरा हक है। मतलब ये क्लेम सिर्फ हिंदू ही ले सकता है। इसलिए ये जो अजीज था, हालांकि ये मुस्लिम था, लेकिन इसने विष्णु प्रसाद यानी हिंदू का भेष बनाया था ताकि ये अपने डैमेज के लिए क्लेम कर सके। अब इसके बाद में ये तो पता चल गया आजम को कि भाई अजीज ही है, ये मेरा दोस्त है। तो अजीज इससे बोलते हैं एक काम करते हैं, हम दोनों मिलकर सिविल सर्विस में काम करेंगे, तुम्हें कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। सीन फर्स्ट यहाँ पे एंड हो जाता है। तो अब आता है सीन सेकंड, जो कि रॉयल रेजिडेंस में है, यानी शाही घराने के अंदर है। यहाँ पे मोहम्मद अपने स्टेप मदर से बात कर रहा है। ध्यान रखिए ये उसकी स्टेप मदर है, यानी उसकी सौतेली माँ है। मोहम्मद उसे इन्फॉर्म करता है अपनी मदर को कि उसे बहुत ही ज़्यादा बेचैनी हो रही है क्योंकि लोग उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उसने अपने ब्रदर और फादर का खून किया है, मर्डर किया है। तो उसकी माँ बोलती है कि कोई बात नहीं, तू इस बात को जाने दे, इस बात पे बिल्कुल भी ध्यान मत दे। मोहम्मद ये भी बताता है, मतलब Tughlaq ये भी बताता है कि एनुल मल्क धीरे धीरे Delhi के क्लोज आता जा रहा है। तीस हजार लोगों की एक फोर्स लेकर, यानी तीस हजार लोगों की सेना लेकर वो Delhi के क्लोज आता जा रहा है। इससे स्टेप मदर एकदम शॉक्ड हो जाती है क्योंकि पुराने ज़माने में कभी वो दोनों एकदम दोस्त हुआ करते थे, Tughlaq और इनुल मल्क दोस्त हुआ करते थे। अब जब ये दोनों बात कर रहे हैं, स्टेप मदर और Tughlaq बात कर रहे हैं, उसी समय मोहम्मद का सबसे करीबी दोस्त आता है जिसका नाम होता है नाजिब, और ये एक पॉलिटिशियन भी है। साथ ही साथ बर्नी भी आता है, बर्नी जो कि हिस्टोरियन है, इतिहासकार है। नजीब को इस बात की चिंता होती है कि शेख इमामुद्दीन Delhi में आ चुका है और उससे छुटकारा पाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जबकि बर्नी को लगता है कि कोई दिक्कत नहीं है, उससे हमें कोई भी परेशानी नहीं है। वो इस बात पे भी डिस्कस करते हैं कि जो एनुल मल्क है वो धीरे धीरे Delhi की तरफ बढ़ता जा रहा है। उसने डेक्कन की गवर्नर की पोजीशन को टर्न डाउन कर दिया है और अवध के लोगों के साथ में एक नया टाई स्टैब्लिश कर लिया है, यानी नया बंधन बांध लिया है। Tughlaq ये इन्फॉर्म करता है कि कल हम लोग कन्नौज जाएंगे और इसलिए मेरी एब्सेंस में नाजिब और शिहाबुद्दीन एडमिनिस्ट्रेशन की देखभाल करेंगे। Tughlaq और नाजिब तो रूम से चले जाते हैं। अब वहाँ पे स्टेप मदर रह जाती है और बर्नी रह जाता है। स्टेप मदर इस बात से बड़ी परेशान होती है कि Mohammad Bin Tughlaq सबसे ज़्यादा टाइम नाजिब के साथ में बिताता है। ये बात वो बर्नी को भी बताती बताती है और बर्नी बोलता है कि कोई टेंशन मत लो, मैं सब कुछ संभाल लूँगा। अब थोड़े दिनों बाद में एक बड़ी सभा का आयोजन किया जाता है जिसमें शेख इमामुद्दीन क्रिटिसाइज करता है Mohammad Bin Tughlaq की गवर्नमेंट को और उसकी अनवाइज पॉलिसीज को, मतलब उसके बारे में बुरा भला बोल रहा होता है। और सीन सेकंड यहीं पे एंड हो जाता है। अब आता है सीन थर्ड।
तो सीन थर्ड हमारा है बड़ी मस्जिद के सामने का कोर्टयार्ड। यहाँ पे मोहम्मद के स्लेव्स हैं, मतलब मोहम्मद के कुछ गुलाम लोग हैं, शेख इमामुद्दीन है और मोहम्मद Tughlaq खुद है। इस मीटिंग में कोई भी अटेंडीज नहीं है। एक्चुअली ये जो मीटिंग बुलाई गई है ना, ये शेख इमामुद्दीन ने बुलाई थी ताकि वो यहाँ पे आके Tughlaq के ऊपर ब्लेम कर सके, Tughlaq के ऊपर इल्ज़ाम लगा सके लोगों के सामने। लेकिन हुआ क्या था, जो Tughlaq था उसने पहले ही अपने आदमियों को भेज दिया था कि सबको जाके मना कर देना कि कोई भी इस मीटिंग में बिल्कुल भी नहीं पहुंचे। तो यहाँ पे होता क्या है, कोई भी अटेंडीज ही नहीं होते और शेख इमामुद्दीन की बेइज्जती हो जाती बेचारे की। अब मोहम्मद शेख इमामुद्दीन को ये इन्फॉर्म करता है कि एनुल मुल्क Delhi आ रहा है और मैंने उससे बात करने की कोशिश की, लेकिन उसने क्लियरली मना कर दिया कि भाई मैं Tughlaq के अलावा और किसी से मिलूंगा नहीं, तो इसलिए मेरा वहाँ पे जाना ज़रूरी है। लेकिन अब मैं तो वहाँ पे जा नहीं सकता। तो वो इमामुद्दीन को बोलता है एक काम करो, तुम मेरा भेष बनाओ, मतलब तुम मेरे जैसे कपड़े पहनो और हाथी के ऊपर बैठ के, क्योंकि उस ज़माने में राजा महाराजा हाथी के ऊपर बैठ के जाया करते थे। तो एनुल मुल्क से मिलने के लिए शेख इमामुद्दीन को भेजा जाता है Tughlaq का भेष बनाकर, राजा का भेष बनाकर और हाथी पे बैठा के। और Tughlaq बोलता है कि देखो अगर तुम एनुल मुल्क से बात करने के लिए नहीं गए तो बहुत सारे मुस्लिम्स की डेथ हो जाएगी, तो अब उन लोगों की लाइफ तुम्हारे ही हाथ में है। और यहीं पे सीन थर्ड हमारा एंड हो जाता है। सीन फोर्थ जो कि पैलेस में यानी महल में है, शिहाबुद्दीन कुछ लेटर्स पढ़ रहा है, स्टेप मदर शिहाबुद्दीन के साथ बात कर रही है। तभी एंट्री होती है सरदार रतन सिंह की। सरदार रतन सिंह जो कि शिहाबुद्दीन का हाफ ब्रदर है, यानी उसका कजिन है, वो आता है और वो बताता है शेख इमामुद्दीन का मर्डर कर दिया गया है और उसको किसने मारा, एनुल मुल्क ने। उसी समय पे वहाँ पे बर्नी, नाजिब और Mohammad Bin Tughlaq भी आ जाते हैं और ये वहाँ पे आके क्लेम करते हैं, मतलब ये वहाँ पे आके ये घोषणा करते हैं, डिक्लेरेशन करते हैं Mohammad Bin Tughlaq कि अब से वो अवध में ही रहेंगे ताकि यहाँ पे रह के वो जनता की देखभाल कर सके। अब मोहम्मद की ये जो विलिंगनेस थी चैरिटेबल होने के लिए, यानी इतना ज़्यादा वो दया धर्म शो कर रहा था, बर्नी इससे बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और ये बात बोलकर हर कोई वहाँ से रूम से चला जाता है। अब सिर्फ वहाँ पे दो लोग बचे हुए थे, रतन सिंह और शिहाबुद्दीन। रतन सिंह शिहाबुद्दीन को बताता है कि इमामुद्दीन का जो मर्डर है वो एक्चुअली Tughlaq के द्वारा ही करवाया गया है, क्योंकि ये Tughlaq का प्लॉट था, मतलब ये Tughlaq की चाल थी कि इमामुद्दीन को मैं अपना भेष बना के भेज देता हूँ और उसे अच्छी तरह से पता था एनुल मुल्क उसको कभी नहीं छोड़ेगा, इसीलिए उसने इमामुद्दीन से बदला लेने के लिए और अपने रास्ते से हटाने के लिए उसे अपने कपड़े पहनाकर और अपना भेष बनाकर भेज दिया और जाते ही एनुल मुल्क ने उसको मार दिया। तो यहाँ पे हमें Tughlaq का एक नेगेटिव कैरेक्टर, एक उसके कैरेक्टर का डार्क साइड भी पता चलता है और सीन फोर की यहाँ पे एंडिंग हो जाती है।
अब सीन फिफ्थ की स्टार्टिंग होती है जो कि दिल्ली के एक रेजिडेंस में है। सईद, अमीर, रतन सिंह और शिहाब का एक ग्रुप, ये सारे के सारे लोग मिलकर डिस्कस कर रहे हैं मोहम्मद के शासन के ऊपर, उसके रूल के ऊपर। अमीर के अकॉर्डिंग दौलताबाद को इसलिए चूज किया गया है नई कैपिटल के रूप में ताकि उन लोगों की पावर को अंडरमाइन किया जा सके, क्योंकि उन्हें अपनी हर एक्टिविटी के लिए टैक्स देना पड़ रहा था। अब यहाँ पे शेख शमसुद्दीन नाम का एक आदमी आता है और वो आके ये क्लेम करता है कि शेख हैदरी को हिरासत में ले लिया गया है और शेख हुड को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है। चारों तरफ बहुत ही ज़्यादा पॉलिटिक्स हो रही है। शेख इमामुद्दीन का भी एक केस यहाँ पे निपटाया जा रहा है। शेख इमामुद्दीन जो मर चुका था ना इनुल मुल्क के हाथों, ऐसा बोला जा रहा है कि मोहम्मद के सैनिक उस समय घर घर जाकर लोगों को डरा धमका रहे थे कि वो शेख इमामुद्दीन की सभाओं से दूर रहे। शिहाब जो कि वास्तव में Tughlaq का बहुत ही ज़्यादा करीबी है, वो भी डिसाइड करता है कि हाँ यार Tughlaq की जो पॉलिसीज़ है उसमें कुछ कमी वगैरह तो है, तो ठीक है मैं भी तुम लोगों के साथ हूँ, जो तुम लोग डिसाइड करोगे वो मुझे मंजूर होगा। इसलिए वो लोग क्या डिसाइड करते हैं कि अब नेक्स्ट डे जब दरबार खास के लिए Tughlaq आए और आकर अमीरों से मिले तो वहाँ पे उसके जितने भी सैनिक हैं उन सबको निहत्था रखा जाएगा, यानी उनको अनआर्म्ड रखा जाएगा, किसी के पास हथियार नहीं होंगे। और हम लोग उसी समय जब वो Tughlaq पूजा कर रहा होगा उसी समय हम लोग उसको मार देंगे। अब यहाँ पे शिहाब अभी भी थोड़ा कंफ्यूज है कि यार Tughlaq को मारने में मैं इन लोगों का साथ दूँ या नहीं दूँ, लेकिन रतन सिंह शिहाब को समझा लेता है जैसे तैसे और अपनी साइड में कर लेता है और यहाँ पे सीन फिफ्थ भी एंड हो जाता है। सीन सिक्स्थ पैलेस यानी महल का सीन है जिसमें मोहम्मद, बर्नी और नजीब रूम में है। उसी समय अमीर भी वहाँ पे आते हैं। मोहम्मद वहाँ पे सारे लोगों को, जितने भी लोग वहाँ पे उपस्थित होते हैं उन सबको इन्फॉर्म करते हैं कि अब्बासिद खलीफ का एक सर्विस मेंबर है जिसका नाम है अब्बासिद गियासुद्दीन, जिसने मोहम्मद का ऑफर मान लिया है अपनी कैपिटल में आने के लिए, यानी मोहम्मद ने उसे मना लिया है अब्बासिद गियासुद्दीन को अपनी कैपिटल में आने के लिए, और वो थोड़े दिनों में हमारे पास आने वाले हैं। साथ ही साथ ये भी डिक्लेयर करते हैं कि अगले साल से हम लोग कॉपर के कॉइन्स चलाएंगे और ये कॉपर के कॉइन्स की जो वैल्यू होगी ये बिल्कुल सिल्वर के दिनार के इक्वल होगी। तो देखिए ये कितना ज़्यादा गलत डिसीजन था, क्योंकि कॉपर का कॉइन तो चला दिया लेकिन उसकी वैल्यू उतनी ही करी जितनी सिल्वर के कॉइन्स की वैल्यू थी। अब मोहम्मद प्रार्थना करने के लिए बैठ जाते हैं, नमाज अदा करने के लिए बैठ जाते हैं और अपनी तलवार निकाल कर रख देते हैं। अब चारों तरफ से, क्योंकि पहले से डिसाइड किया गया था ना कि जैसे ही प्रार्थना करने बैठेंगे चारों तरफ से हम लोग इनको घेर लेंगे, लेकिन होता यहाँ पे उल्टा है। जो अमीर होते हैं जैसे ही वो अपनी तलवार निकालते हैं तो उनको मोहम्मद के जो हिंदू सैनिक थे, क्योंकि मोहम्मद हिंदुओं में भी उतने ही ज़्यादा लोकप्रिय थे क्योंकि वो हिंदुओं से बिल्कुल भी भेदभाव नहीं किया करते थे, तो उनके जो हिंदू सैनिक थे चारों तरफ से अमीर को घेर लेते हैं जो कि मोहम्मद की मर्डर करने का प्लान कर रहे थे, और नाजिब को इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि तुरंत इन सब लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाए। और साथ ही साथ ये भी डिक्लेयर करते हैं कि हम सभी लोगों को तुरंत दौलताबाद में शिफ्ट हो जाना चाहिए। और यहाँ पे सीन सिक्स भी एंड हो जाता है। सीन सेवन्थ जो कि हमें दिखाई देता है एक टेंट में जो कि दिल्ली से दौलताबाद जाने वाली रोड पे है। अब देखिए यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को बता दूं, अजीज और आजम, अजीज वही आदमी जिसने विष्णु प्रसाद होने का, ब्राह्मण होने का नाटक किया था। अजीज और आजम ये दोनों मिलकर प्लानिंग करते हैं कि जब लोग दिल्ली से दौलताबाद जा रहे होंगे ना तो रास्ते में हम लोग उनको खूब लूटेंगे। तो यहाँ पे ये सीन स्टार्ट होता है। अब यहाँ पे होता क्या है, अजीज और आजम ये दोनों एक दूसरे से मिल जाते हैं, ठीक है, मतलब दोनों एक दूसरे के साथ मिलके काम कर रहे हैं। यहाँ पे एक हिंदू लेडी आती है और वो बोलती है कि भाई मुझे एक दिन का ऑफ चाहिए क्योंकि मेरी डॉटर बहुत ज़्यादा बीमार है। अजीज बोलता है ठीक है एक दिन का ऑफ तुम्हें मिल जाएगा, लेकिन बदले में हमें थोड़े पैसे दो। अब हालांकि ये लेडी बहुत ही ज़्यादा पुअर होती है और पैसे ना देने की वजह से इसकी डॉटर मर जाती है क्योंकि वह बीमार भी थी। थोड़ी देर बाद एक आदमी आता है जिसके पास छः बच्चे भी होते हैं, उसके छः बच्चों के साथ में आता है। अजीज़ को लगता है, अजीज़ बोलता है कि भाई तुझे तो शाम ढलने से पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन ये आदमी बोलता है कि मैं रास्ते में उन सारी डेड बॉडीज़ की देखभाल कर रहा था जिन्हें Tughlaq ने मारा था। क्योंकि उस ज़माने में होता क्या था कि Tughlaq के अनुसार अगर डिजीज्ड पर्सन यानी ये जो भी इंसान लोग मरे हैं जिनका मर्डर हुआ है या जिनकी डेड बॉडीज़ वहाँ पे पड़ी है, अगर इनकी फैमिली के लोग आते हैं और अगर इनके अवशेष खरीदने की इच्छा रखते हैं तो उनको दे दिए जाते हैं। इसलिए लोगों की डेड बॉडीज़ पे भी नज़र रखने के लिए एक आदमी को अपॉइंट किया जाता था। अब अजीज को जैसे पता चलता है कि Tughlaq ने तांबे के यानी कॉपर कॉइन्स चलाने की प्रथा को स्टार्ट कर दिया है, तो वो नकली तांबे के सिक्के बनाने की सलाह देता है आजम को। मतलब वो दोनों क्या डिसाइड करते हैं कि अब क्योंकि कॉपर कॉइन्स तो इजीली कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा, कॉपर तो इजीली कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा, तो वो आजम को बोलता है अजीज कि एक काम करते हैं, हम लोग फेक करेंसी बनाते हैं। और ये एक और बहुत ही ज़्यादा गलत डिसीजन था Tughlaq का कि तांबे के कॉइन यानी कॉपर के कॉइन स्टार्ट करना और उनकी वैल्यूएशन भी बिल्कुल सिल्वर के कॉइन्स जितने रखना। और यहाँ पे सीन सेवन्थ भी एंड हो जाता है। सीन एट जो कि दौलताबाद के किले का है, दौलताबाद के फोर्ट का है। यहाँ पे दो सेंट्रीज, सेंट्री मतलब संतरी जिन्हें हिंदी में बोलते हैं, वो दोनों इस किले की रक्षा कर रहे हैं, जिसमें एक यंग मैन है और एक ओल्ड मैन है। ये दोनों पास में खड़े होकर उस किले की बहुत ज़्यादा तारीफ किए जा रहे हैं। अब जो ओल्ड मैन होता है वो बोलता है कि दिल्ली से जब हम लोग दौलताबाद आए तो रास्ते में ही अपने, मैंने अपनी वाइफ, अपने फादर और अपने बेटे को खो दिया, यानी रास्ते में उनकी डेथ हो गई। उसी समय मोहम्मद अंदर आते हैं और वो ओल्ड मैन को बोलते हैं कि जाकर बर्नी को बुला के लेकर आओ। अब मोहम्मद और जो यंग मैन है ये दोनों एक दूसरे से बात करने लगते हैं।
जब बर्नी आता है तो मोहम्मद उसे अपने दो rebellion के बारे में बताता है, यानी दो विद्रोहियों के बारे में बताता है। एक तो जो बंगाल में है फ़खरुद्दीन और एक जो डेक्कन में है बहलुद्दीन। और वो क्लेम करते हैं कि अभी मुझे सिर्फ दो ही लोगों के ऊपर कॉन्फिडेंस है, एक तो शिहाब के फादर और दूसरा एनुल मल्क। उसी समय पे जो एल्डरली गाय होता है, यानी जो ओल्ड मैन होता है, वो अंदर आता है और वो आके क्या बोलता है कि नजीब की डेथ हो चुकी है, नजीब का मर्डर हो चुका है। नजीब जो कि Tughlaq के लिए बहुत ही ज़्यादा क्लोज था, सबसे ज़्यादा क्लोज था। और यहाँ पे सीन एट भी एंड हो जाता है। सीन नाइन्थ है एक ऊंची पहाड़ी पे एक गुप्त स्थान, यानी एक हाइडिंग प्लेस। यहाँ पे आजम और अजीज दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। आजम को अब डर लगने लग गया क्योंकि ये Tughlaq के सारे काम अगेंस्ट कर रहा था, मतलब उसे धोखा दे रहा था, तो इसे डर लगने लग गया। अब इसलिए आजम बोलता है कि अजीज को बोलता है कि यार अपन ये सारा चोरी चकारी वाला काम अपन छोड़ देते हैं। उसी समय करीम आता है और वो एक ऐसे आदमी के बारे में बताता है जो अपने आप को गियासुद्दीन अब्बासीद बोल रहा है। वो एक टर्किश मर्चेंट है और वो ये भी बताता है कि उस आदमी के पास मोहम्मद का गेस्ट ऑफ ऑनर है और वो अपने आप को खलीफ अब्बासिद का एक मेंबर बताता है। और इसको किडनैप करके किसने रख रखा था? अजीज ने रख रखा था। आजम उसे बताता है कि भाई ये तो बहुत ही ज़्यादा गलत कर रहा है, अगर Tughlaq को पता चल गया तो वो तुझे पटक पटक के मारेगा। लेकिन अजीज बोलता है कि देखो वैसे भी Mohammad Bin Tughlaq ने काफ़ी सारे लोगों का मर्डर कर चुका है वो दौलताबाद में आने के बाद में। और अजीज क्या करता है, वो जो गियासुद्दीन अब्बासीद होता है जो कि अपने आप को खलीफ अब्बासीद बताता था, उसको मार के और उसकी खाल में भूसा भर के और मार्केट प्लेस पे टांग देता है और खुद उसका भेष बना लेता है और खुद मिलने के लिए चला जाता है Tughlaq से। यहाँ पे हमारा एंड हो जाता है सीन नाइन्थ। सीन टेंथ स्टार्ट होता है जो कि पैलेस का सीन है, यानी महल का सीन है। यहाँ पे मोहम्मद और स्टेप मदर दोनों बात कर रहे हैं और जो स्टेप मदर है वो मोहम्मद को उन प्रॉब्लम्स के बारे में बता रही है जो कॉपर कॉइन्स की वजह से आ रहे थे। लोगों ने बहुत सारी फेक करेंसी बना ली थी, इकोनॉमी पूरी तरह से ठप पड़ गई थी और ये अपने बेटे को यानी Tughlaq को बहुत ही ज़्यादा डांट रही थी। लेकिन दूसरी तरफ जो Tughlaq है ये नाजिब की डेथ से इतना ज़्यादा परेशान हो चुका था कि इसने अपना मेंटल स्टेट पूरी तरह से खो दिया था और ये पूरी तरह से पागलों की तरह बिहेव करने लग गया था। लोगों को ये बुरी तरह से मार रहा था, उनको सजा दे रहा था, क्योंकि ये जानना चाहता था कि नाजिब को किसने मारा है। अब इसकी मदर को जब इस बारे में पता चलता है तो इसकी मदर बोलती है कि नाजिब को मैंने ही मरवाया क्योंकि वो तुझ पे बहुत ज़्यादा हक दिखाने लग गया था और तुझे गलत सलाह देने लग गया था, इसलिए उससे दूर रखने के लिए मैंने उसे मार दिया। इस बात पे Tughlaq को इतना ज़्यादा गुस्सा आता है, ये इतना ज़्यादा परेशान होता है कि ये अपनी मदर को भी मरवा डालता है। कैसे? ये एक ऑर्डर पेश करता है जिसमें इसकी मदर को तब तक पत्थरों से मारा जाए जब तक उसकी जान नहीं निकलती। तो अल्टीमेटली होता क्या है, Tughlaq की मदर की भी डेथ हो जाती है और यहाँ पे हमें इसके कैरेक्टर का दूसरा डार्क साइड देखने को पता चलता है। अब थोड़ी देर बाद में बर्नी आता है और बर्नी ये बोलता है कि गवर्नर ने एक नोट भेजा है कि अब से प्रार्थना वापस से स्टार्ट करवाई जानी चाहिए। अच्छा, प्रार्थना बंद हो गई थी। क्यों बंद हो गई थी? क्योंकि जब से Tughlaq को प्रार्थना के टाइम पे मारने की प्लान या साजिश रची गई थी, उसके बाद में Tughlaq ने प्रार्थना करवाना ही बंद कर दिया था। तो बर्नी बोलता है कि गवर्नर ने नोट भेजा है और उसमें उसने ये बोला है कि लोगों को एक दिन में पांच बार प्रार्थना करनी चाहिए और वैसे भी अगले दिन तो गियासुद्दीन अब्बासी आ ही जाएंगे शुक्रवार को, तो तब से प्रार्थना फिर से स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पे सीन टेंथ भी हमारा एंड हो जाता है। सीन इलेवन जो कि दौलताबाद किले के बाहर का सीन है। यहाँ पे गियासुद्दीन अब्बासी क्योंकि अब आने वाले हैं तो उनका अभिवादन करने के लिए, उनका ग्रीट करने के लिए बहुत सारे लोग रेजिडेंट के बाहर जमा हो रखे हैं। अब यहाँ पे ये जो जनता है, इनका ये मानना है कि भाई हमें प्रेयर की ज़रूरत नहीं है, हमें खाने की ज़रूरत है, क्योंकि कॉपर कॉइन्स की वजह से इकोनॉमी इतनी ज़्यादा ठप हो गई थी कि लोगों को खाना भी नहीं मिल रहा था। तो वो लोग गियासुद्दीन अब्बासी पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं और बोलते हैं कि हमें प्रार्थना की ज़रूरत नहीं है, एक दिन में पांच बार हमें प्रार्थना मत करवाओ, बल्कि हमें खाना दे दो। अब जैसे ही गियासुद्दीन अब्बासी आता है, जो कि एक्चुअली अजीज़ होता है और इसे Tughlaq पहचान नहीं पाता, Tughlaq आके उसके चरणों में पड़ जाता है, यानी उसको प्रणाम करता है और उसको गले लगा लेता है। एक फीमेल होती है, फीमेल हिंदू, जो कि अजीज़ को अच्छे से जानती थी, क्योंकि अजीज़ ने उसके बच्चे को मर्डर किया था, उसके बच्चे का मर्डर किया था, वो इसको पहचान लेती कि ये गियासुद्दीन अब्बासी नहीं है, ये अजीज़ है। और वो वहाँ वहाँ पे लोगों को बोलती भी है, लेकिन कोई भी लोग इसकी बात पे ध्यान नहीं देते हैं। और थोड़े टाइम बाद में यहाँ पे, क्योंकि प्रार्थना की वजह से नहीं, खाने पीने की वजह से, भुखमरी की वजह से यहाँ पे दंगे स्टार्ट हो जाता है और यहाँ पे सीन इलेवेंथ एंड हो जाता है। सीन ट्वेल्थ जो कि पैलेस का सीन है, महल का सीन है। अजीज़ और आजम दोनों महल के अंदर है। दोनों को इस बात का डर लग रहा है कि अब थोड़े दिनों में उनका भंडा फोड़ होने वाला है। आजम को इस बात का बहुत ही ज़्यादा डर लगता है और वो बोलता है कि चलो हम लोग महल से भाग निकलते हैं और मैंने दो स्लेव्स को थोड़े पैसे भी दे दिए, वो थोड़ी देर में तीस मिनट में हमारे लिए घोड़े लेकर आ जाएंगे, हॉर्सेस लेकर आ जाएंगे और हम लोग उस पर बैठ के यहाँ से भाग निकलेंगे। पूरे शहर में अफरा तफरी मची हुई थी, तो उन्हें छुपे रास्ते से यानी गुप्त रास्तों से भागना होगा। फिर वो लोग डिसाइड करते हैं, लेकिन यार महल के बाहर हमने जो कॉइन्स इकट्ठा कर रखे हैं उनके बारे में क्या? तो अजीज़ बोलता है कि उसमें से थोड़ा पैसा मैंने इकट्ठा कर लिया, वो लेके हम लोग निकल लेंगे। लेकिन थोड़ी देर बाद में जैसे ही वो जाने की प्लानिंग करते हैं, अजीज़ जाने से मना कर देता है, क्योंकि वो बोलता है कि यार मेरा यहाँ पे इतनी अच्छी, मेरा स्वागत सत्कार किया जा रहा है, मेरे साथ मेहमान नवाजी इतनी अच्छी की जा रही है, तो मैं तो यहाँ से नहीं जा रहा। और यहीं पे सीन ट्वेल्थ एंड हो जाता है।
सीन थर्टीन जो कि इस पूरे प्ले का एंडिंग है, इसमें पूरी पॉपुलेस को यानी पूरी जनता को इन्फॉर्म किया जाता है कि जैसे गियासुद्दीन अब्बासीद यहाँ पे आएंगे, प्रार्थना पे लगा लगा हुआ जो प्रतिबंध है वो पूरी तरह से हट जाएगा। लेकिन किसी को भी इस बारे में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि लोग तो भूखे मर रहे हैं, उन्हें तो चाहिए सिर्फ और सिर्फ खाना, उन्हें प्रार्थना नहीं चाहिए। अब होता क्या है, अजीज़ और आजम जो कि महल से भागने की तैयारी कर रहे थे, उन दोनों को पकड़ लिया जाता है और आजम को पकड़ते ही मौत के घाट उतार दिया जाता है। अजीज़ को जो कि गियासुद्दीन अब्बासीद बना हुआ था, उसकी भी सच्चाई अब सामने आ गई। तो वो राजा के सामने बताने लग जाता है, Tughlaq के सामने बताने लग जाता है कि भाई किस तरीके से मैंने स्टार्टिंग से ही आपको धोखा दिया। पहले मैंने विष्णु प्रसाद एक ब्राह्मण बन के आपको धोखा दिया, फिर मैंने जब जनता को आप लेकर आ रहे थे Delhi से दौलताबाद, तो जनता को मैं रास्ते में लूटता रहा, फिर मैंने नकली करेंसी बनाई, फेक करेंसी बनाई, और अब मैं गियासुद्दीन अब्बासीद का भेष बना के आ गया। तो अपनी सारी कहानी बता देता है क्योंकि उसे लगता है कि भाई मेरे पास बचने का तो वैसे भी कोई चांस नहीं है। अब यहाँ पे सीन में थोड़ा सा ट्विस्ट आ जाता है। ट्विस्ट ये आता है कि होना क्या चाहिए था कि भाई उसको कड़ी सज़ा देनी चाहिए थी Tughlaq के द्वारा, लेकिन Tughlaq उसकी इस बात से इम्प्रेस हो जाता है कि भाई तू तो मुझसे भी ज़्यादा चालाक है, तूने तो एक सुल्तान को बेवकूफ़ बना लिया। तो वो उसको अवार्ड करता है और अवार्ड भी उसको क्या करता है कि वो अपने कोर्ट में उसको हाई अथॉरिटी पे एक पोजीशन दे देता है और ख़ुद उसके बाद में रेस्ट करने के लिए यानी सोने के लिए चला जाता है। फिर जब Tughlaq की नींद खुलती है तो उसे रियलाइज़ होता है, उसे महसूस होता है कि यार वो तो पागल हो गया और पूरी कहानी यहीं पे एंड हो जाती है। I hope आप लोगों को चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर इस चैप्टर के कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोग कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, अच्छा लगा शेयर जरूर कर देना यार, एकदम फ्री है। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके कैरेक्टर स्केच और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आप लोगों को बताऊंगा। चलिए मिलते हैं इसी तरह के और किसी मजेदार वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए have good day, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।